नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल dharmikbatein और विचार में। दोस्तों, माथे पर तिलक लगाना हिंदू धर्म में या यूँ कहें शास्त्रों में भी एक परंपरा माना गया है। किसी के माथे पर तिलक लगा देखकर मन में एक खुशी तो होती है, साथ में उसे देखकर सकारात्मक भाव भी आते हैं। माथे पर लगा तिलक देखकर कई बार हमारे मन में यह भी आता है कि आखिर टीका लगाने से क्या फ़ायदा है और सामने वाले ने या हमने तिलक क्यों लगाया है। क्या यह महज दूसरों के सामने दिखावे के मकसद से किया जा सकता है या फिर तिलक धारण करने का कुछ वैज्ञानिक आधार भी है। दोस्तों, टीका लगाने के पीछे आध्यात्मिक भावना के साथ साथ वैज्ञानिक लाभ भी होते हैं तथा उनके हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पड़ते हैं, आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगी। आमतौर पर चंदन, कुमकुम, मिट्टी, हल्दी, भस्म आदि का तिलक लगाने का विधान है। अगर कोई तिलक का लाभ लेना चाहता है पर दूसरों को यह दिखाना नहीं चाहता तो शास्त्रों में भी उसका उपाय बताया गया है। कहा गया है कि ऐसी स्थिति में ललाट पर जल से तिलक लगाना चाहिए। इससे लोगों को प्रत्यक्ष तौर पर कुछ बड़ा लाभ आसानी से मिल जाता है। दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगी कि हम अपने शरीर के कौन-कौन से भाग पर तिल लगा सकते हैं। दोस्तों, हम सिर पर ललाट, कंठ, हृदय, दोनों बाहु, बाहुमूल, नाभि, पीठ, दोनों बगल में, इस प्रकार अपने शरीर के बारह स्थानों पर तिलक लगा सकते हैं। मस्तक पर तिलक जहां लगाया जाता है वहां आत्मा अर्थात हम स्वयं स्थित होते हैं। तिलक मस्तक पर दोनों बाहों के बीच लगाया जाता है। नासिका के ऊपर प्रारंभ स्थल पर लगाए जाते हैं, जो हमारे चिंतन मनन का भी स्थान है। यह स्थान चेतन अवचेतन अवस्था में भी जागृत एवं सक्रिय रहता है। इस चक्र को हम आज्ञा चक्र भी कहते हैं। इन दोनों के संगम बिंदु पर स्थित चक्र को निर्मल, विवेकशील, ऊर्जावान, जागृत रखने के लिए तनाव मुक्त रहने हेतु तिलक लगाया जाता है। दोस्तों, हमारी भौहों के बीच के बिंदु पर लगाया गया तिलक सौभाग्य सूचक जैसे चंदन, केसर, कुमकुम आदि का होना चाहिए। इससे सात्विक तथा तेजपूर्ण होकर इंसान में आत्मविश्वास में अभूतपूर्ण वृद्धि होती है। मन में निर्मलता, शांति एवं संयम में भी वृद्धि होती है। दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगी कि टीका लगाने से हमें क्या-क्या लाभ मिलते हैं।
दोस्तों, हमें टीका लगाने का पहला लाभ यह होता है कि हमारी उदासी दूर होती है। यह बात बहुत ही कम लोग जानते हैं कि चंदन का टीका माथे पर लगाने से दिमाग में सेरोटोनिन और बीटा एंडोर्फिन का स्राव संतुलित तरीके से होता है, जिसकी वजह से व्यक्ति उदासी भूलकर खुश रहने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से मनुष्य खुद को अच्छे कामों में व्यस्त रखने की कोशिश भी करता है और इसी वजह से तनाव और सिर दर्द में काफ़ी हद तक सुकून मिलता है। दोस्तों, इसका दूसरा फायदा बताया गया है शांति और सुकून का मिलना। माथे के बीच में तिलक लगाने से शांति और सुकून का अनुभव होता है। तिलक लगाने से मानसिक उत्तेजना पर भी काफ़ी हद तक नियंत्रण पाया जा सकता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल तत्व होते हैं जो रोगों से मुक्ति दिलाने में हमारी मदद करते हैं। इसलिए अगर हम अपने माथों के बीचों बीच चंदन के साथ साथ हल्दी का भी तिलक लगाते हैं तो हमारे दिमाग और दिल को सुकून मिलता है। दोस्तों, इसका अगला फ़ायदा है हमारा इससे दिमाग शांत रहता है। माथे पर चंदन का तिलक लगाने से दिमाग शांत रहता है और तनाव भी नहीं होता, क्योंकि चंदन को ठंडा पदार्थ माना जाता है। इसलिए जिन लोगों को तनाव अधिक रहता है वो लोग चंदन को घिसकर अपने माथे पर लगाते हैं तो उनका दिमाग हमेशा शांत रहता है। दोस्तों, अगला है नकारात्मक ऊर्जा दूर रहती है। जो लोग माथे पर रोज़ तिलक लगाते हैं उनसे नकारात्मक ऊर्जा कोसों दूर रहती है और उनके अंदर आत्मविश्वास बढ़ता है। तिलक लगाने से जुड़ा ये लाभ मनोवैज्ञानिक रूप से भी प्रमाणित हो चुका है। इसलिए अगर आपके अंदर आत्मविश्वास की कमी है तथा आपको लगता है कि नकारात्मक ऊर्जा आपके आसपास है तो आपको माथे पर तिलक अवश्य लगाना चाहिए। दोस्तों, इसका अगला फ़ायदा है कि इससे हमारे ग्रह शांत रहते हैं। ज्योतिष के अनुसार कुंडली में अगर कोई ग्रह भारी है या ग्रहों की दशा सही नहीं चल रही तो माथे पर चंदन का तिलक लगाना उत्तम साबित होता है। दोस्तों, इसका अगला फ़ायदा है कि हमारे घर के अन्न और धन में बरकत होती है। ऐसा माना जाता है कि माथे पर तिलक लगाने से व्यक्ति की किस्मत खुल जाती है और घर में अनाज और धन की कभी भी कमी नहीं होती। घर में धन और अनाज की बरकत बनी रहती है। इसके लिए हमें अपने माथे पर रोज चंदन का तिलक लगाना चाहिए। दोस्तों, इसके अलावा तिलक करने से व्यक्ति प्रभावशाली हो जाता है। दरअसल तिलक लगाने का मनोवैज्ञानिक असर होता है, क्योंकि इससे व्यक्ति के आत्मविश्वास और आत्मबल में भरपूर इजाफा होता है। ललाट पर नियमित रूप से तिलक लगाने से मस्तिष्क में तरावट आती है तथा व्यक्ति के मन में शांति व सुकून आने से उसका मनोवैज्ञानिक प्रभाव उसके जीवन पर पड़ता है और वो जीवन में आगे बढ़ता चला जाता है। दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगी कि हमें किस उंगली से तिलक करना चाहिए तथा कौन सी उंगली से तिलक करने का क्या-क्या महत्व है।
अनामिका उंगली से तिलक करने से मन और मस्तिष्क को शांति मिलती है। मध्यमा से आयु बढ़ती है। अंगूठे से तिलक करना पुष्टिदायक कहा गया है और तर्जनी से तिलक करने पर मोक्ष प्राप्त होता है। विष्णु संहिता के अनुसार देव कार्य में अनामिका, पितृपक्ष में मध्यमा, ऋषि कार्य में कनिष्ठिका तथा तांत्रिक कार्यों में प्रथमा उंगली का प्रयोग होता है। मान्यता है कि विष्णु आदि देवताओं की पूजा में पीत चंदन, गणेश पूजा में हरिचंदन, पितृ कार्यों में रक्त चंदन, शिव पूजा में भस्म चंदन, ऋषि पूजा में श्वेत चंदन, मानव पूजा में केसर और चंदन, लक्ष्मी पूजा में केसर एवं तांत्रिक कार्यों में सिंदूर का प्रयोग तिलक के लिए किया जाता है। तो दोस्तों, ये थे हमारे तिलक करने के फ़ायदे तथा हमें किस स्थान पर तथा किस पूजा में कौन सी उंगली तथा किस तरह का तिलक करना चाहिए। आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, न्यू नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thanks for watching.